और अंकित मिहिर चैलेंजर्स जो अगला मैच होगा वो कृपया करके टॉस के लिए कमेंट्री बॉक्स के पास आ जाए।
આપણે પણ
अगला मैच जो शिवांश राइजर और अंकित मिहिर चैलेंजर्स के बीच में होगा, उनके दोनों टीम के कप्तान टॉस के लिए कमेंट्री बॉक्स के पास आ जाइए। तो जी हाँ, हम बात कर रहे थे एलआईसी वॉरियर्स जिन्होंने 127 रन का टारगेट सेट किया है और 128 टारगेट यहाँ पे दिया गया है कृष्णा रॉकर्स की टीम को।
एक सौ अट्ठाईस।
अभी तक इस मैच के हीरो रहे हैं केयूर, जिन्होंने 20 गेंदों में 67 सड़सठ रनों की पारी खेली थी, महज 20 गेंदें खेली थी। साथ निभाया था बेहतरीन तरीके से भूपिन ने 26 रनों का, उसके साथ जयदीप 13 रन और तरंग 14 रन बना की पारी खेली थी। और यहाँ पे एक रोचक बात यह है कि अगर यहाँ पे 15 रनों के मार्जिन से भी ये मैच कृष्णा रॉकर जी हाँ क्वालिफाइंग रन रेट के तौर पे हो सकता है यहाँ पे।
બોલ પેન રાખેલી છે.
ऑरेंज कलर बॉल
આટલે ઉઠે કઈ ગઈ? પેલા લઈ ગયો હે નોટ હાથ હે. હા નોટ હાથ ને પેલા લઈ ગયો.
जी एक रन, पारी की शुरुआत यहाँ पे केयूर
બાયનો આવ્યો કે બેટનો?
केयूर गेंदबाजी का भार यहाँ पे संभालते हुए अपनी टीम के लिए। एक बहुत ही बड़ा लक्ष्यांक यहाँ पे सेट किया है। एक बड़े स्कोर का पीछा कर रही है कृष्णा रॉकर्स की टीम। काफी हद तक दारोमदार रहेगा इस पावर प्ले में सलामी बल्लेबाजों के ऊपर। मिडल ऑफ द बैट यहाँ पे गेंद लगी है और बेहतरीन तरीके से मिड विकेट के ऊपर से पारी का पहला छक्का आता हुआ यहाँ पे कृष्णा रॉकर्स के द्वारा। स्कोर इस छह रन के साथ सात पहुँच चुका है।
એક આવી ગયો છે.
फील्डिंग में थोड़ी तब्दीली, पहले दो ओवर पावर प्ले रहेगा, मात्र दो फील्डर थर्टी यार्ड सर्कल के बाहर तैनात कर सकते हैं फील्डिंग साइड के कप्तान।
इस बार पुल शॉट वहाँ पे खेला, लेकिन मात्र एक रन मिलेगा वहाँ पे। एक रन के साथ आठ रन स्कोर पहुँच चुका है। दो सलामी बल्लेबाज परिमल और Bhau. Fielding outside the off stump पे एक short long off, short extra cover point में जी ऑफ़ साइड पे एक बिल्कुल ही नज़दीक सिली पॉइंट के तौर पे खड़ा हुआ एक फील्डर। जी एक काफ़ी करीबी मामला था, काफ़ी स्टंप के नज़दीक से गेंद गई थी वहाँ पे, लेकिन वाइट करार अंपायर के द्वारा अतिरिक्त रन बढ़ते हुए और एक रन के साथ स्कोर नौ run. Outside the off stump room था वहाँ पे, लेकिन थोड़ी पड़ने के बाद गेंद घूमी, उसकी वजह से पूरी तरह से गेंद बल्ले पे आई नहीं, लेकिन दो रन वहाँ पे आसानी से मुकम्मल करेंगे। अच्छी गेंदबाजी अब तक केयूर के द्वारा, हालाँकि एक बड़ा शॉट ज़रूर आया है इस ओवर में, लेकिन अच्छा कमबैक किया है। इस बार बड़ा शॉट खेलने का प्रयास था, लेकिन अंदरूनी किनारा लगा, पीछे डीप में स्क्वायर लेग के फील्डर मौजूद।
ટોસ કોણ જીત્યું? બાર બાર બાર.
जी बारह रन। जी अच्छी गेंदबाजी, गति में परिवर्तन, पीछे लेंथ को खींचा, थोड़ी ऊपर की गेंद और डॉट बॉल के साथ पहला ओवर यहाँ पे खत्म। पहले ओवर की समाप्ति पे कृष्णा रॉकर्स का स्कोर है बारह रन बिना किसी विकेट के नुकसान पे। गेंदबाजी में अब बाहर संभालेंगे भूपिन, डुंगरी से बिलोंग करते हैं। लेफ्ट आर्म गेंदबाज, थोड़े ट्रिकी गेंदबाज है, उंगलियाँ ज्यादा फेरते हैं, टप्पा बेहतरीन रहता है। मैं उनके साथ खेला हूं इसीलिए मालूम है। जी हाँ, अच्छी गेंदबाजी। जैसे कि मैं कह रहा था कि बाएँ हाथ के गेंदबाज है तो अमूमन उनकी गेंद पड़ने के बाद थोड़ी सी बाहर की ओर निकलती है, गति में परिवर्तन लगातार उनका रहता है, <coughs> लेंथ पे काफी भरोसा है उनको।
जी हाँ, अच्छी गेंदबाजी, बाहरी किनारा और विकेट का पतन यहाँ पे। जिस प्रकार से उम्मीद थी कप्तान को भूपिन से कि एक हरफन मौला खिलाड़ी है, ऑलराउंडर के तौर पे अपनी टीम में खेलते हैं और हमेशा ही अपनी टीम को स्ट्राइक दिलाते हैं, तो जी हाँ, पहले स्ट्राइक अपनी टीम को पहले विकेट यहाँ पे दिलाते हुए भूपिन। 12 के स्कोर पे पहला विकेट यहाँ पे गिरता हुआ। आउट होने वाले बल्लेबाज परिमल 4 रन बना के डगआउट में कैच वहां पे विकेट के पीछे जय ने पकड़ा। तो जिसकी जरूरत थी पावर प्ले में ज्यादातर रन नहीं देने हैं और उसके साथ विकेट भी चटकानी है, तो वो काम अब तक बखूबी तरीके से किया है भूपिन ने। जी हाँ, लेकिन इस बार थोड़ी गलती कर बैठे, लेंथ वहां पे दे बैठे और छह रनों छह रन वहां पे मिड विकेट के ऊपर से जड़ दिए। जो वो गेंदबाजी कर रहे थे उनकी जो नॉर्मल स्ट्रेंथ है वो ज्यादातर पीछे की लेंथ है, लेकिन इस बार विकेट लेने के प्रयास में फुल लेंथ डाल बैठे। इस बार आउटसाइड दी ऑफ स्टंप, काफी बाहर, तो जी हाँ वाइड करार दी जाएगी। इस वाइड के साथ अब स्कोर पहुंच चुका है 19 रन। फील्डिंग में थोड़ा सा परिवर्तन, पॉइंट के फील्डर को थोड़ा फाइन किया गया है। ऑफ साइड पे एक शॉर्ट एक्स्ट्रा कवर, सामने एक सिली पॉइंट, लेग साइड पे फील्डर वहां पे मौजूद और दूसरा विकेट। जी हाँ, जी हाँ, दूसरा विकेट यहाँ पे गिरता हुआ लगातार अब परेशानी का सामना कर रही है। पावर प्ले में रन अर्जित करना चाहते थे लेकिन दो विकेटें गंवा चुके हैं। अच्छे नजर आ रहे थे सावन, लेकिन चलता किया वहां पे, अतिरिक्त उछाल मिला और उस उछाल को संभाल नहीं पाए और थोड़ा ऊपरी किनारा यहाँ पे शायद बल्ले का लगा था और आसान सा कैच वहां पे शॉर्ट फाइन लेग पे खड़े फील्डर के द्वारा। तो दूसरा विकेट यहाँ पे अपनी टीम को दिलाया है भूपिन ने और 19 के स्कोर पे दूसरा विकेट पावर प्ले का ये दूसरा ओवर प्रगति पर है। फील्डिंग में अब तब्दीली, सिली पॉइंट को अब 30 यार्ड सर्कल पे खड़ा कर दिया है। ऑन साइड पे एक mid on, short mid wicket और पीछे एक शॉर्ट थर्ड मैन और इनसाइड आउट शॉट खेला है वहां पे कवर की दिशा में, फील्डर उसके पीछे भाग रहे हैं। दूसरे रन लेने का प्रयास, रन आउट का मौका हो सकता है अगर थ्रो ठीक होता तो जी हां निश्चित तौर से यह रन आउट हो सकता था। दो रन के साथ स्कोर पहुंच चुका है 21।
आगे आगे डाउन द ग्राउंड ये शॉट खेला है हवा में, फील्डर वहां पे कोई मौजूद नहीं, तो जी हाँ वन बाउंस चौका यहाँ पे मिलता हुआ। तो थोड़ा आखिरी गेंद जी, आखिरी गेंद पे चौका भूपिन की ओर में आया और इस चार रन के साथ स्कोर अब पहुंच चुका है पच्चीस, साढ़े बारह रन की औसत से पहले पावर प्ले के दो ओवर में रन आए हैं।
પતી
लेकिन एक अच्छी बात यह है कि दो विकेटें भी मिली है यहाँ पे एलआईसी वॉरियर्स को। 128 रन का पीछा कर रही है, 128 रन का पीछा कर रही है कृष्णा रॉकर्स की टीम। पावर प्ले में जरूरत थी जिस प्रकार की शुरुआत की वो मिली है एलआईसी वॉरियर्स को। अब तक के सफल गेंदबाज भूपिन, दो विकेटें जरूर मिली है उनको।
બાર.
पिछले ओवर में भूपिन के तेरह रन जरूर आए लेकिन दो विकेट भी मिले। केयूर पावर प्ले खत्म होने के बाद जारी रखेंगे अपनी गेंदबाजी।
કોઈના ફોન આવતો
अच्छी गेंद, जी हाँ, रन लेना चाहते थे, तालमेल में थोड़ी सी वहां पे गड़बड़। जी अच्छी शुरुआत इस ओवर की अब तक। प्रयास ज्यादातर यही रहेगा कि ज्यादा रन के लिए, रन विकेट के लिए ना जाए और जितने रंग रोक पाए वही बेहतर। इस बार अपने आप को रूम देके शॉट खेला लेकिन एक ड्रॉप कैच वहां पे आसान सा मौका था, उसके नीचे आ भी गए थे लेकिन छिटक गई गेंद। स्कोर बड़ा है तो लगातार बड़े शॉट खेलने ही होंगे यहाँ पे बल्लेबाजों को। फील्डिंग में थोड़ी सी तब्दीली वहां पे केयूर ऑफ साइड पे, बैकवर्ड पॉइंट पे जो शॉर्ट पे फील्डर खड़े थे अब उनको शॉर्ट थर्ड मैन पे ऑन साइड पे खड़ा कर दिया है। जी हाँ, अब लॉन्ग लेग डीप में, डीप में स्क्वायर लेग पे वो फील्डर अब खड़ा हो गया है। ऑन साइड पे शॉर्ट मिड विकेट और एक पीछे शॉर्ट थर्ड मैन। ये ऑन साइड की फील्डिंग, मौका था वहां पे जी, एक रन मिलेगा पीछे। नाराज जरूर होंगे केयूर, विकेट का मौका था वहां पे ऑफ साइड पे। अब पॉइंट के फील्डर को डीप में खड़ा कर दिया है। लॉन्ग ऑन का फील्डर अब लॉन्ग ऑफ का फील्डर अब लॉन्ग ऑन पे, क्योंकि दाएं और बाएं हाथ का कॉम्बिनेशन यहाँ पे मैदान में मौजूद है। ऑन साइड, ऑन साइड पे बिल्कुल बाउंड्री पे लग के डीप में थर्ड मैन बैक फील्डर है। ऑन साइड पे एक शॉर्ट स्क्वायर लेग है, हल्के हाथों से खेला वहाँ पे, पॉइंट पे फील्डर मौजूद। अच्छी गेंदबाजी, जी हाँ स्कोर अभी भी रुका हुआ है। 27 27 रन, पावर प्ले खत्म हो चुका है। तीसरा ये ओवर पारी का प्रगति पर है। आगे आगे खेला है इस बार, लेकिन महज शायद एक रन मिलेगा। जी अंपायर का इशारा, जी हाँ एक रन मिलेगा। अच्छी गेंदबाजी, शॉट बढ़िया था, पुल शॉट अच्छा खेलते हैं। पहली ओवर में भी हमने देखा था, लेकिन ग्राउंड के डायमेंशन के हिसाब से उन्हें बड़े रन नहीं मिल रहे हैं। उन्हें अपना स्कोरिंग जो एरिया है शायद थोड़ा बदलना पड़ेगा। अच्छी गेंदबाजी अब तक 28 28 रन। ऑफ साइड पे इनसाइड आउट शॉट खेला है, फील्डर वहाँ पे कवर में मौजूद, स्वीपर कवर में। जब तक एक रन के गेंद वापस देते, एक रन लेने से नहीं रोक पाएँगे। आखिरी गेंद पे एक रन, उसके साथ ओवर की समाप्ति, तीन ओवर की समाप्ति, उनतीस रन, दो विकेट के नुकसान पे। तीन ओवर की समाप्ति पे यहाँ पे कृष्णा रॉकर्स का स्कोर है 29 रन।
नाइन्टी नाइन तेईस बॉल में ninety nine run.
Score 29 run, दो विकेट के नुकसान पे। अजीत आउट कौन से लो सावन।
सावन।
अजीत और भाऊ बीच मैदान में मौजूद। जयदीप गेंदबाजी में परिवर्तन, हल्की धीमी गति की गेंद, फील्डर वहाँ पे मौजूद थे लेकिन चौका नहीं रोक पाएँगे। पहली गेंद पे यहाँ पे चौका आता हुआ हुई है इस ओवर की जयदीप की। थोड़ी सी पटकी हुई गेंद जरूर थी, लेकिन अगर इस पे, इस गेंद पे थोड़ी सी गति आप प्रदान करते हैं तो बल्लेबाज को आप बीट कर सकते हैं, अन्यथा इस प्रकार के शॉट आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन स्कोर काफी बड़ा है, एक एडवांटेज है यहाँ पे एलआईसी वॉरियर्स के लिए, क्योंकि उनके पास उनके पास बोर्ड पे स्कोर को बहुत ही बड़ा है, इसीलिए अगर थोड़े रन ज्यादा आ भी जाते हैं तो कमबैक करने का मौका है उनके पास। 33 रन 33
और जीतने के लिए
बॉल पे लगे और अभी भी जीत के लिए 95 पंचानवे रनों की जरूरत है अभी भी 29 गेंदों पे, 29 गेंदों पे। इतना आसान है नहीं, लेकिन मुश्किल भी नहीं। जो पारी केयूर ने खेली थी उस प्रकार की पारी अगर यहाँ से कोई बल्लेबाज खेल जाता है तो निश्चित तौर से <clears throat> अपनी टीम को टारगेट की और अग्रसर कर सकता है,
બોઠક નો બોઠક નો
क्योंकि क्रिकेट जो कहते हैं अनिश्चितताओं का खेल है। अगर दिन आपका है तो मैच आपका हो सकता है।
हल्की गति सी गेंद, लो फुल टॉस डिलीवरी थी वहां पे थर्ड मैन पे। जी हाँ, ग्राउंड डायमेंशंस के मुताबिक दो रन <clears throat> मिलेगा वहां पे बल्लेबाज को। भाऊ
नहीं अजीत अजीत।
अजीत स्ट्राइक पे 35, 35 रन स्कोर है। धीमी गति की गेंद थी, जिस प्रकार के खेलना चाहते थे लेकिन उस प्रकार से गेंद बल्ले पे आई नहीं। थोड़े से ज़्यादा वो डाउन द नी हो गए थे, उसकी वजह से जो पावर तो जनरेट कर पाए लेकिन बैट का फ्लो थोड़ा जल्दी आ गया, उसकी वजह से बड़ा शॉट खेल नहीं पाए। एक रन के साथ स्कोर 36 फील्डिंग में लगातार तब्दीलियां। ऑफ साइड पे ज्यादातर सर्कल में फील्डर। अच्छी गेंद, जी हाँ बिल्कुल पैरों पे गति प्रदान नहीं कर रहे हैं। यही बहुत ही बड़ा बेनिफिट यही है कि जो गति <coughs> बल्लेबाज ढूंढ रहे हैं वो नहीं उनको मिल रही। और सबसे बढ़िया बात यह है कि अगर अब तक लगातार अच्छी लेंथ पे गेंदबाजी हुई है। फुलटॉस गेंद मौका था वहां पे और इस मौके को पूरी तरीके से बनाया बल्लेबाज ने, तैयार थे पूरी तरीके से इस गेंद को खेलने के लिए और इस छह रन के साथ अब स्कोर पहुंच चुका है 42 रन 42। चौथा है जयदीप का, 13 रन अब तक इस ओवर में आ चुके हैं। पिछली गेंद पे थोड़ी गलती कर दी जयदीप ने, अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे लेकिन थोड़ी जो कहते हैं यॉर्क डालने के प्रयास में फुलटॉस गेंद वहां पे दे बैठे। आउटसाइड द लेग स्टंप, जी हां वाइड निश्चित तौर से होगी। अतिरिक्त रन बढ़ते हुए स्कोर बढ़ता हुआ 43 रन, जी हां 43 43 रन, दो विकेट के नुकसान पे। अच्छी गेंदबाजी, जी हां धीमी गति की गेंद थी, लेंथ को पीछे खींचा, डॉट बॉल के साथ ओवर की समाप्ति, चार ओवर की समाप्ति, स्कोर है 43 रन, दस दशमलव नब्बे की औसत से रन यहां पे बनते हुए कृष्णा वॉरियर्स, कृष्णा रॉकर्स के। क्या इस प्रकार सी गति से अगर रन बनते हैं तो अपने आप के लिए शायद परेशानी का सबब हो सकता है। यहाँ पे, यहाँ से उनको थोड़ा अपनी रन रेट को और एक्सेलरेट करना पड़ेगा, थोड़ी सोच में अब परिवर्तन करना होगा उनको। अमूमन 11 की औसत से अब तक रन आ रहे हैं, चार ओवर की समाप्ति पे 43 रन लग चुके हैं। કેટલા જોઈએ છે?
જીતવા માટે કેટલા જોઈએ?
सत्तावन अट्ठावीस एटी फाइव जीत के लिए अभी भी 85 पंचासी रनों की जरूरत है 24 गेंदों में। બરાબર ને જોઈ લેજો પંચ્યાસી જોઈએ ને જીતવા જીતવા પંચ્યાસી
ચોવીસ બોલ. નામ હારા.
पांच ओवर की शुरुआत बेहतरीन तरीके से हुई है जी। केरल एक और गेंदबाजी परिवर्तन के तौर पे आए थे, लेकिन पहले ही गेंद फुल टॉस दे बैठे वहां पे और उसका फायदा उठाया यहाँ पे बल्लेबाज अजीत ने।
અજીત.
सेट हो चुके हैं अब दोनों ही बल्लेबाज। ऑफ साइड पे ये धीमी गति से गेंद की थी, जितना उछाल चाहते थे उतना उछाल प्राप्त नहीं कर पाए। एक रन के साथ छोर बदला वहां पे, एक रन के साथ अब स्कोर पहुंच चुका है 50 रन पूरे होते हुए इस एक रन के साथ कृष्णा रॉकर्स के बॉल पे 50 रन लग चुके हैं। दिल्ली अभी भी बहुत दूर है, लेकिन प्रयास करने होंगे। फुल टॉस गेंद और सीधा उसे खेला है छह रनों के लिए। फील्डर थे मौजूद, प्रयास भी किया, लेकिन मात्र प्रयास किया क्योंकि उसे रोक नहीं पाए। ओवर का ये दूसरा छक्का यहां पे लगता हुआ 56 छप्पन रन। इसी प्रकार के कुछ बड़े शॉट यहां पे लगाने होंगे, इसी प्रकार के शॉट खेलने की जरूरत है यहां पे अगले आने वाले सभी और इन दोनों बल्लेबाजों को।
એકસો આઠ મારે આવી જાય કૃષ્ણા રોકર.
13 रन अब तक इस ओवर में आ चुके हैं। ये ओवर शायद बड़ा हो सकता है, इस ओवर को बड़ा बनाना पड़ेगा अगर मैच के ज्यादा करीब जाना है।
બીજા જૂના પેલા કયા છે?
जी हाँ, इस बार गेंद पूरी तरीके से बल्ले पे आई नहीं, फील्डर मौजूद थे वहां पे, मिस फील्ड की वजह से चौका यहां पे मिलता हुआ, तो बड़ा ओवर यह साबित होता हुआ इस चौके के साथ
સાત.
सिक्सटी साठ रन, 17 रन अब तक इस ओवर में आ चुके हैं। नाराज है वहां पे कप्तान, क्योंकि अगर कैच नहीं पकड़ा तो रन रोकने थे यहां पे, क्यों, क्योंकि रन आप-, आपके पास बॉल पे इतने हैं कि अच्छी फील्डिंग, कुछ अच्छे कैचेस आपको इस मैच में आखिर तक बनाए रखेंगे, लेकिन गलती की पिछली गई। इस बार बेहतरीन ग्राउंड पे स्क्वायर लेग का है, उसी दिशा में ये छक्का लगाया है। अपने घुटनों के बल पे वहां पे बैठे और स्लॉग स्वीप के अंदाज में ये ओवर बड़ा हो रहा था, उसको और बड़ा किया इस 6 रन के साथ और स्कोर अब पहुंच चुका है 66 रन, छियासठ रन, छियासठ रन, 23 रन अब तक इस ओवर में आ चुके हैं। तो काफी दबाव में केरल गेंदबाज, काफी दबाव महसूस करेंगे गेंदबाज।
जी काफी ऊपर थी गेंद, फील्डर वहां पे ऑफ साइड पे कोई मौजूद नहीं, चौका। जी हाँ, नो बॉल की वजह और ज्यादा गेंद डालनी पड़ेगी। जी हाँ, जो रन का दबाव है केरल के ऊपर, जो रन का दबाव है और नो बॉल की वजह से अगली गेंद फ्री हिट होगी, तो मौका यहाँ पे एक और बनता हुआ अपने हाथ खोलने का, मात्र रनआउट के तौर पे ही इस गेंद पे विकेट आ सकती है। तो दबाव में गेंदबाज केरल, बड़ा ओवर ये गुजरता हुआ अब तक। फुल टॉस गेंद, उसे वहां पे मिड विकेट स्क्वायर लेग की दिशा में छह रन के साथ, जी हाँ छह रन के साथ और छह रन के साथ इस ओवर को समाप्त किया है। तो अब इस छह रन के साथ स्कोर पहुंच चुका है 77, 77 रन, 34 रन पिछले इस ओवर में आए हैं, 34 रन केरल के पिछले ओवर में, और इस ओवर की वजह से मैच का पूरा रुख बदल दिया है। मैच में उम्मीदें अब और भी बढ़ गई है कृष्णा रॉकर्स की, क्योंकि इस प्रकार के एक ओवर की जरूरत थी इनको, तो ये एक ओवर केरल का अच्छा साबित हुआ है कृष्णा रॉकर्स के लिए। 34, 34 रन आए पिछले ओवर में, तो अब पांच ओवर की समाप्ति, पांच ओवर की समाप्ति पे पंद्रह दशमलव बीस की औसत से 77, 77 रन बोर्ड पे लग चुके हैं। इक्यावन रन, 51 रन जीत के लिए चाहिए 18 गेंदों पे। चौंतीस रन
ઈવને ત્રીસ રન મારે ને એકત્રીસ રન મારે ને તો આવી ગયા.
चौंतीस
એકત્રીસ રન મારે ને.
जी हाँ, पिछले आखिरी अब 18 गेंदों पे 51, इक्यावन रन जीत के लिए जरूरी है।
કેટલા સિત્તોતેર થયા ને?
हाँ, इक्यावन।
એકસો અઠ્ઠાવીસ કરો.
स्कोर बड़ा जरूर यहां पे खड़ा किया था, शायद उसी स्कोर की वजह से थोड़ी गेंदबाजी में मेहनत थोड़ी कम लगी है। पहले दो ओवर अच्छे रहे थे, दो ओवर में 25 रन आए थे, उसके बाद तीसरा ओवर भी काफी अच्छा रहा था, लेकिन उसके बाद जो गेम में चेंज आया है, चौथा ओवर जिसमें 14 रन आए थे, उसके बाद जो पांचवा ओवर उसमें 34 रन, मतलब आखिरी दो ओवर में थर्टी, फोर्टी एट रन आए 24 की औसत से।
કદાચ મને પેલા
ऑफ स्टंप, जी हाँ, वाइड की डिमांड थी वहां पे गेंद बल्लेबाज की, लेकिन जी नहीं, चकमा दिया वहां पे आउटसाइड ऑफ स्टंप।
વાઈટ હે પણ
भूपिन पे काफी जिम्मेदारी होगी इस ओवर में, शुरुआत अच्छी की है इस ओवर की। धीमी गति की गेंद आउटसाइड दी ऑफ स्टंप यहीं अब करना होगा, क्योंकि ज्यादातर बड़े शॉट खेलने के मौके ना दिए जाए।
ज्यादातर गेंदबाजी थोड़ी अच्छी लेंथ पे की जाए।
લે આપણે પૂછી લે
એકસો સાત જોઈએ તો મેચ સ્ટોપ કરાવો ક્વોલિફાય થવા
નાઇન
एक रन के साथ 78 स्कोर पहुंच चुका है 70 79 रन।
બે બે લીધા
अच्छी अच्छी गेंदबाजी, जी हाँ, थोड़ी आगे की इस गेंद को भूपिन ने जानते हैं कि अगर गति प्रदान करेंगे तो बड़ा शॉट खा सकते हैं, उसकी वजह से धीमी गति की गेंदबाजी ही बेहतर रहेगी। जी आउटसाइड दी ऑफ स्टंप, हवा में गेंद, फील्डर मौजूद थे लेकिन वहां पे मौका बना था, मौका भूपिन ने बनाया था, काफी नजदीक थे अपने तीसरे विकेट से, लेकिन वो मौका गवाया वहां पे और दो रन लेने से भी नहीं रोक पाए बल्लेबाजों को। दो रन के साथ 80, 81, इक्यासी रन स्कोर। जी हाँ, अच्छी गेंदबाजी। इस प्रकार के एक दो एक दो रन से शायद ज्यादा उतना कुछ फर्क <clears throat> पड़ेगा नहीं यहाँ पे एलआईसी वॉरियर्स को, क्योंकि स्कोर काफी बड़ा है, रन रेट पे ये मैच रुका है। अच्छी गेंदबाजी अब तक ये इस ओवर में 82 रन, महज पांच रन अब तक इस ओवर में आए हैं। एक मौका भी बना था विकेट का। जी हाँ बिल्कुल ब्लॉक होल में ये गेंद थी, खोद के निकाला, फील्डर लॉन्ग ऑन पे मौजूद थे। जी हाँ अच्छी गेंदबाजी, 83 रन ओवर की समाप्ति, महज छह रन, मात्र छह रन दिए अपने इस आखिरी ओवर में भूपिन ने अपने स्पेल का वो दूसरा ओवर और अपना स्पेल वहां पे खत्म किया। भूपिन ने दो विकेट अपनी टीम के लिए चटकाए। पहली ओवर में 12 रन दिए थे जिसमें दो विकेट आए थे। इस ओवर में छह रन दिए जिसमें एक विकेट का मौका बना था, लेकिन फिर भी ले नहीं पाए। 83 रन स्कोर, तिरासी, छह ओवर की समाप्ति पे <coughs> दो विकेट गवाए थे परिमल और सावन के रूप में। उसके बाद अच्छी साझेदारी हुई इन दोनों बल्लेबाज भावू और अजीत के बीच में। अब थोड़ी सी वहां पे डिस्कशन होती हुई कप्तान और सभी खिलाड़ी के बीच में कि गेंदबाजी जो जरूरी थी, जिस प्रकार की गेंदबाजी पिछली ओवर में भूपिन ने की है, उस प्रकार की गेंदबाजी की जिम्मेवारी किसे सौंपी जाए।
ભાઈ રન રેટ પ્રમાણે ગણો નહીં કે અમારે કે બે ઓવરમાં કેટલા મારવાના?
તે પેલા ગ્રંથ એ જ જોવા
તો હમણાં એનાઉન્સ કે એનાઉન્સ કરી દે.
હા તે પેલા એ બાજુથી ખબર આવે એટલે હું કહી દઉં.
એકસો આઠ પર તો કેવી રીતે? પંદર રન.
પૂછે ને કોણ છે ફોન બંધ કરે તો એને કે ભાઈ રન રેટનો મસલો હોય તો પહેલા રન રેટ કાઢી લેવાની.
અમલ એટલે આ બાજુ જ બેહલા ખૂણામાં.
તો હું બે ઓવર બાકી એટલે રન રેટનું પૂછી લેવાનું પહેલા. આ બાજુ ગયેલા છે કન્ફર્મ કરાવી દે તો અહીંયા એ લોકો મને કન્ફર્મ કહી દે. હા પૂછી જો ને. जयदीप अगले गेंदबाज जयदीप अपने स्पेल का दूसरा ओवर, पहले अपने ओवर में उन्होंने चार रन दिए थे, अच्छा ओवर था उनका वो। और जिम्मेवारी यहाँ पे कप्तान ने दी है सातवें ओवर में जयदीप को। स्कोर बोर्ड अभी भी रुका हुआ है 83 रन। धीमी गति की गेंद हवा में उसे खेला है, छह रन के लिए एक बेहतरीन शॉट वहां पे खेला है। थोड़ी ओवर पिच लेंथ दे बैठे वहां पे और उसका फायदा उठाया बल्लेबाज
ભાવ
भाऊ ने। अच्छी बल्लेबाजी अपनी टीम के लिए कर रहे हैं और इसी प्रकार के कुछ ओवर, ओवर इस प्रकार की बल्लेबाजी करने की जरूरत है। इस ओवर को बड़ा बनाने की जरूरत है। लेग स्टंप के काफी बाहर जी ये दबाव है, गेंदबाज पे ये दबाव जो पिछली गेंद पे छक्का आया उसका ये दबाव है, सोचने पे मजबूर किया कि कहां पे गेंद अब डाले। तो इस वाइड अतिरिक्त रन के साथ स्कोर पहुंच चुका है नब्बे, नाइन्टी रन।
દસ માળ.
हाई स्कोरिंग ये मैच यहां पे घटता हुआ। इस बार बड़ा शॉट खेला है फिर से लॉन्ग ऑन की दिशा में, फील्डर मौजूद लेकिन मात्र बन गए दर्शक और 96 छह रन के साथ बड़ा ओवर जो जरूरी था, शायद ये वो बड़ा ओवर ये बन सकता है।
પંદર મિનિમમ હોય તો હંડ્રેડમાં આવી જાય મેં એનાઉન્સ કરાવી દે.
कितना?
એકસો પંદર.
હમ?
બાવીસ ની ફિફ્ટી.
और इसका फिफ्टी हो गया।
50 रन यहां पे खत्म होते हुए इस सब छह रन के साथ भावेश के। जी हाँ, अब अच्छी गेंदबाजी, अच्छा कमबैक वहां पे करती हुई टीम नाराज है गेंदबाज, रनआउट का मौका हो सकता था अगर थोड़ी अच्छी फील्डिंग वहां पे होती। इस एक रन के साथ स्कोर अब पहुंच चुका है
नाइन्टी सेवन।
97। अपने व्यक्तिगत 50 के ऊपर से 55 के स्कोर पे खेल रहे हैं भावेश। जो पारी केयूर ने अपनी टीम के लिए खेली थी वहीं पारी उसी प्रकार की बल्लेबाजी यहां पे कर रहे हैं कृष्णा रॉकर्स, जो भी, जो, जो अपनी टीम को फ्रंट से लीड करते आए हैं।
फिफ्टी फाइव। हाँ।
Down the ground fielder वहाँ पे मौजूद, मात्र एक रन मिलेगा इस एक रन के साथ। स्कोर 98 रन, 98 अट्ठानवे,
મસ્ત મારી ગયા. બહુ ટકા માર્યા તો તો.
15 रन अब तक इस ओवर में आए हैं। इसके बाद एक ओवर शेष है। एक सौ एक सौ अट्ठाईस रन का यहाँ पे पीछा करने उतरी है टीम कृष्णा रॉकर्स की।
હા તે તો મેં જોયું એ લોકો માં
काफी इंपॉर्टेंट ये बाकी की गेंदें रहेगी, महत्वपूर्ण गेंदें रहेगी बाकी की इस ओवर की। जी अच्छी गेंदबाजी, धीमी गति की अपील वहां पे जोरदार, जी नहीं, ओवर की समाप्ति डॉट बॉल के साथ ओवर समाप्त। 7 ओवर की समाप्ति पे 98 रन, अट्ठानवे, 98 स्कोर।
तीस।
115 क्वालिफाई થાય, 113,
એકસો તેરે ક્વોલિફાય થાય એમ કે?
આમાં ત્રીસ જુએ.
એકસો ચૌદ જ થાય, એકસો પંદર પેલો કઈ ગયો ભાઈ.
એકસો પંદર કયો ને કે એટલે પતી ગયું.
यहाँ पे अगर क्वालिफाई करना है तो 115 रन अगर टीम पहुंचती है, कृष्णा रॉकर्स की टीम 115 रन तक अगर पहुंचती है तो क्वालिफाई रन रेट के हिसाब से हो सकती है। टारगेट हालांकि 128 का है, लेकिन रन रेट की अगर बात की जाए
સ્કોર કેટલો થયો?
तो मैनेजमेंट की जानकारी के हिसाब से यहाँ पे कृष्णा रॉकर्स की टीम को कम से कम 115 रन तो बनाने होंगे।
એટલે સત્તર રન જોઈએ મને એક ઓવરમાં.
115 रन अगर टीम पहुंचती है 115 रन तक भी, तो भी अगले चरण में वो क्वालिफाई हो सकते हैं।
जीतने के लिए तीस।
जीत के लिए तो वैसे
एक एक ओवर में
जीत के लिए वैसे 30 रनों की जरूरत है। 98 7 ओवर की समाप्ति पे है स्कोर। अगर इस मैच को जीतना है तो 30 रन बनाने हैं और अगर क्वालिफाई होना है यहाँ पे कृष्णा रॉकर्स को कम से कम 115 रन,
सत्तर हाँ तो सत्तर रन जुए एक ओवर में।
115 रन कम से कम बनाने होंगे।
યાની કે એક અઢાર રન.
आखिरी स्कोर बोर्ड पे होना चाहिए कृष्णा रॉकर्स का।
તારી અઢાર છ ચોવીસ પચાસ ત્રીસ.
तो प्रयास पहला यही रहेगा। अगर टीम जीतती है तो एक बेहतरीन अचीवमेंट, बहुत बड़ी ये उपलब्धि होगी, क्योंकि सबसे हाईएस्ट सर्वाधिक स्कोर इस ग्राउंड पे बना है अब तक का, और उस सर्वाधिक स्कोर को भी अगर पार कर लेते हैं तो ये बेहतरीन परफॉर्मेंस मानी जाएगी कृष्णा रॉकर्स की ओर से अब तक। तो
લાગી પડે એમ્પાયર હાથે લાગી પડે. હે?
सात ओवर की समाप्ति, स्कोर 98 अट्ठानवे। जीत के लिए 30 30 तीस रनों की ज़रूरत है यहाँ पे इस मैच को जीतने के लिए कृष्णा रॉकर्स को। एक सौ एक सौ तेरह। जी हाँ जी हाँ जो क्वालिफाइंग स्कोर है वो रन रेट के हिसाब से 113 हुआ है। जी हाँ रन रेट के हिसाब से अगर देखा जाए तो क्वालिफाइंग के लिए 113 रनों की ज़रूरत रहेगी। जी हाँ आखिरी कम से कम अगर 113 रन तक पहुंचती है कृष्णा रॉकर्स की टीम या उससे ज़्यादा भी बनाती है <clears throat> तो यहाँ पे वो अगले चरण के लिए क्वालिफाइंग राउंड के लिए अपने आप को क्वालिफाई करेंगे। जी हाँ जीत के लिए आखिरी ओवर में तीस रनों की ज़रूरत है।
ક્વોલિફાઈ જીતવા માટે તો
जीतने 98 रन स्कोर बोर्ड पे लगे हुए हैं। अब तक एलआईसी वॉरियर्स की टीम एक भी मैच जीती नहीं उसकी वजह से, और कृष्णा रॉकर्स ऑलरेडी एक मैच जीत चुकी है, तो यहाँ पे क्वालिफाइंग कर सकती है। उसके लिए जो कम से कम स्कोर 113 होना चाहिए, तभी वो क्वालिफाई कर सकती है। आखिरी ओवर में जिम्मेवारी दी गई है गेंदबाज
सुनील उर्फे पावर
सुनील, राइट राइट 113 क्वालिफाइंग के लिए जरूरी रहेंगे। अगर 112 होते हैं तो क्वालिफाइंग के लिए वो टाइम आना जाएगा।
और सुपर
क्वालिफाइंग रूल्स के लिए इस मैच को टाइम आना जाएगा और उस, उसका फैसला मैच का सुपर ओवर के द्वारा होगा। अगर 112 पे रुक जाती है टीम तो। इस बार सीधे बल्ले से खेला है फील्डर वहां पे मौजूद। जी हाँ, बेहतरीन फील्डिंग का प्रदर्शन वहां पे। इसी प्रकार के कुछ फील्डिंग में प्रदर्शन करने पड़ेंगे। निश्चित तौर से चौका रोका है अपनी टीम के लिए। जी हाँ, शुरुआत अच्छी हुई है इस ओवर की। 99 स्कोर।
निन्यानवे साई पर भाव है
स्ट्राइक पर कौन आई? भावो अच्छे टच में नजर आ रहे हैं, 50 के ऊपर के स्कोर्स पे बल्लेबाजी कर रहे हैं। आई थिंक 55 अपने निजी 55 के स्कोर पे खेल रहे हैं।
पंचावन।
जिम्मेवारी बहुत सारी है उनके ऊपर, अपनी टीम को क्वालिफाई करने के लिए, अपनी टीम को यहाँ पे जिताने के लिए। अब तक लीड करते आए हैं अपनी टीम को, तो कप्तान उम्मीद रखेंगे कि जिस प्रकार का उनका प्रयत्न रहा है वो प्रयत्न उनके लिए कारगर साबित हो। जी हाँ, अच्छी गेंदबाजी और अच्छी बल्लेबाजी, अच्छी गेंदबाजी का प्रदर्शन यहाँ पे सुनील को करना पड़ेगा। काफी दबाव में हो गए दोनों ही गेंदबाज बल्लेबाज, कांटे की टक्कर है ये। धीमी गति की गेंद ललचाया, वहां पे फ्लाइट दी थी, रनआउट का मौका वहां पे हो सकता था, थ्रो गलत एंड पे, लेकिन जी हाँ अभी भी रनआउट का मौका है। जी नहीं, थोड़ा थोड़ा कॉमेडी ऑफ एरर यहाँ पे मौका था, अच्छी गेंद डाली थी, डॉट बॉल जहां एक रन होना नहीं चाहिए था वहां पे दो रन आए, उसकी वजह से 101 रन, 100 रन के पार टीम पहुंच चुकी है, 101 रन, एक भी रन वहां जहां नहीं था वहां पे ओवरथ्रो की वजह से दो रन मिल गए।
ये दबाव साफ तरीके से फील्डिंग साइड पे नजर आता है।
એકસો એક.
अच्छी गेंदबाजी अब तक तो हुई है इस ओवर में।
બે બોલ થયા.
पहली दो गेंद काफी अच्छी डाली है। जी हाँ, बेहतरीन टर्न पड़ने के बाद अच्छी तरीके से घूमी गेंद। जी हाँ, फ्लाइट से बीट लगातार कर रहे हैं और स्पिनर की यही निशानी रहती है कि ज्यादातर फ्लाइट से ललचाते हैं, पड़ने के बाद हरकत करती है। अच्छी गेंदबाजी, तीन गेंदों में मात्र अब तक तीन रन आए हैं। नहीं, बे जाइए
બે નહીં ત્રણ આવ્યો.
तो रन, अब तीन रन आए हैं अब तक पहली तीन गेंदों में। फिर से याद दिला दूं, क्वालिफाई के लिए 113 रन चाहिए, अगर 112 रन होते हैं तो ये क्वालिफाइंग नियम के तहत टाई होगा मैच 112 के स्कोर पे। फुल टॉस ये गेंद थी outside the off stump, wide करार, काफी बाहर। <clears throat> जी हाँ, वाइड।
ટીપ ટપ્પો પડીને પેલું વાઇડ લાઈન પરથી ગયો હોય તો થોડું ગણાય જાય વાઇડ જ ગણાય દે. એ લોકોને પણ શું કહી કે એવો એવો જ એમ. અંકિત વાઇડ ને?
अंपायर का फैसले का इंतजार। जी वाइड, जी हाँ ठीक है। अतिरिक्त रन एक बढ़ता हुआ और स्कोर पहुंच चुका है एक सौ,
એકસો બે. દો. બે એકસો બે થયા.
एक सौ दो रन। जी हाँ, 102 रन स्कोर पहुंच चुका है 102 रन। अच्छी गेंदबाजी अब तक इस ओवर में की है। इनसाइड आउट शॉट, फील्डर वहां पे मौजूद, उसके पीछे भाग रहे हैं। दो रन लेने का प्रयत्न जरूर होगा वहां पे, आसानी से मुकम्मल किया और ऐसा दो रन के साथ अब स्कोर पहुंच चुका है 104 रन। कितना बॉल बाकी?
એ દો.
दो गेंद अभी भी इस ओवर में शेष है और जीत के लिए एक सौ।
લેવાની.